गुजरात से बीजेपी के विधायक और कुछ पदाधिकारी दिल्ली पहुँचे हैं। दिल्ली में वो लोग दिल्ली के स्कूल, मोहल्ला क्लिनिक और अस्पताल देखना चाहते हैं। दरअसल कुछ महीने पहले दिल्ली के शिक्षा मंत्री और उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया गुजरात पहुँचे थे और वहाँ से उन्होंने स्कूलों की कई सारी तस्वीरें मीडिया के सामने और सोशल मीडिया पर रखी थी, जिसमें स्कूल काफ़ी खस्ता हालात में थे। ऐसे में अब बीजेपी भी ये चाहती है कि दिल्ली के स्कूलों की जो तस्वीरें हैं वो सबके सामने आए। तो इस बारे में बात रखने के लिए उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया ने पाँच विधायकों को कहा है कि वो इन पदाधिकारियों को और बीजेपी के नेताओं को दिल्ली के उन तमाम स्कूलों को दिखाया जिनको वो देखना चाहते हैं। हमारे साथ अतिशी हैं, हमारे साथ संजीव झा हैं, हमारे साथ किराड़ी से विधायक ऋतुराज झा हैं, हमारे साथ कुलदीप कुमार हैं जो कि कोंडली से विधायक हैं। उन सभी को लगाया गया है और सभी इंतज़ार कर रहे हैं पार्टी दफ्तर में कि वो कब आएंगे। अतिशी, कोई फ़ोन आया कि आपको कि अब तक कि कहाँ चलना है, कितने बजे चलना है, कोई फ़ोन आया?
हम हम अभी उस फ़ोन का इंतज़ार कर रहे हैं और आपके चैनल के माध्यम से भी अगर भारतीय जनता पार्टी का प्रतिनिधिमंडल चैनल देख रहा हो तो हम उनको बताना चाहेंगे कि हम उनके स्वागत में यहाँ पे मौजूद हैं। आईटीओ पर हमारे पार्टी का दफ्तर है और वो जिस स्कूल को देखना चाहेंगे, वो जिस मोहल्ला क्लिनिक को देखना चाहेंगे, वो जिस अस्पताल को देखना चाहेंगे, हम उन्हें खुद वहाँ पर लेकर जाएंगे। तो दिल्ली के आम आदमी पार्टी का एक विधायक प्रतिनिधिमंडल उनका इंतज़ार कर रहा है, हम उनके स्वागत में यहाँ पे मौजूद हैं। देखिए, क्योंकि हमने भी पिछले सात साल में देखा है कि बुरे हालात में, खस्ता हालात में जो स्कूल है उनका परिवर्तन कैसे हो, हो सकता है। तो वो जिस भी स्कूल को देखना चाहेंगे हम उस पूरी स्कूल की जर्नी उनके साथ शेयर करेंगे कि कैसे स्कूल टूटे फूटे हालात में थे, कैसे पढ़ाई नहीं होती थी, आज वो वर्ल्ड क्लास के स्कूल कैसे बने हैं। अगर वो दिल्ली से सीखकर गुजरात के स्कूलों को भी अच्छा करेंगे तो देखिए गुजरात के बच्चे भी तो देश के बच्चे हैं, उनको अच्छी शिक्षा मिले, इससे अच्छा क्या हो सकता है।
लेकिन उनकी तरफ से तो ये भी कहा जा रहा है कि मनीष सिसोदिया जी आए थे, स्कूलों में घूम के चले गए, उसके बाद कुछ पिक्चर सर्कुलेट की गई जो पिक्चर आप भी दिखा रही हैं, तो इसी तरीके से वो भी देखना चाहते हैं। तो ऐसे में आपत्ति किस बात?
हमें कोई आपत्ति नहीं है, हम तो उनके स्वागत में खड़े हुए हैं। देखिए, वो दिल्ली के बाहर से आए हैं, वो हमारे अतिथि हैं। हमारे सभ्यता में तो वैसे भी कहा जाता है कि अतिथि देवो भव, तो हम अपने अतिथियों के स्वागत में यहाँ पे मौजूद हैं। वो दिल्ली के जिस भी स्कूल को देखना चाहें हम उन्हें दिखाएंगे। अगले हफ्ते हम भी गुजरात जाएंगे, तो हम ये उम्मीद करते हैं कि जिस तरह से हम यहाँ पे उनके स्वागत में मौजूद हैं वो भी इसी तरह से हमारा स्वागत करें और जो भी स्कूल और अस्पताल हम देखना चाहते हैं वो हमें दिखाएं।
संजीव जी, आप तो सुबह से बैठ के इंतज़ार कर रहे हैं कि अब तक आपको कोई किसी का कॉल आया या किसी ने बुलाया?
नहीं, हम उस कॉल का इंतज़ार कर रहे हैं और आपके चैनल के माध्यम से उनको कह रहे हैं कि बिल्कुल मैं सुबह से इंतज़ार कर रहा हूँ। हमें जानकारी मिली कि आप लोग दिल्ली आ रहे हैं, तो दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष जी ने खुद ही कहा है कि आप उनका स्वागत कीजिए, उनसे पूछिए कि कौन सा स्कूल जाना चाहते हैं और जिस स्कूल जाना चाहें उस स्कूल जाके उनको दिखाइए, उनको विस्तार से बताइए कि ये ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हुआ। मैं ये मानता हूँ कि जब आप दिल्ली आए हैं आपके पास भी ऐतिहासिक मौका है।
अगर आप दिल्ली आकर के इस स्कूल को देख, अस्पताल को देख करके, Mohalla Clinic को देख करके अगर गुजरात में अच्छा कर लिए तो इतिहास आपको याद रखेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इस ऐतिहासिक मौका को ऐसे न चूकें, राजनीति से परे होकर के। देखिए, दिल्ली में पूरे देश विदेश से लोग आकर आकर देख रहे हैं कि कैसे अच्छा हुआ, आज आप देखने आ रहे हैं। अच्छी बात, मैं पहले धन्यवाद भी करता हूँ कि शिक्षा और स्वास्थ्य को आप मुद्दा बना रहे हैं। पचहत्तर साल बाद ही सही शिक्षा स्वास्थ्य मुद्दा बनेगा तो देश आगे बढ़ेगा और दिल्ली उसको लीड करा, ये पूरा देश जानता है। तो आप आइए, हम आपको विस्तार से बताते हैं, सारी जानकारी देते हैं इस सात साल में किस तरह ट्रांसफॉर्म हुआ, किस तरह अलग अलग तरह के स्कूल खोले गए, कैसे ये एस ओ एस सी बना, कैसे स्कूल ऑफ एक्सेलेंस बना, कैसे टीचिंग क्वालिटी बना, कैसे अलग अलग चीज़ें इसमें इंडक्ट किया गया, ताकि आप पुख्ता जानकारी लेकर जाएं तो गुजरात में ठीक से काम कर पाएँ आप।
ऋतुराज जी, किराड़ी तो अभी चर्चाओं में रहा, ये भी अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि शायद उस तरफ ही तमाम पदाधिकारी पहुंचेंगे, तो आप क्या वहाँ पर इंतज़ार करेंगे?
नहीं, बिल्कुल इंतज़ार करेंगे। और देखिए, अगर किराड़ी क्षेत्र के अंदर में की आप बात करें, मनोज तिवारी जी आए, उन्होंने झूठ बोला, सभी मीडिया साथियों ने उसको एक्सपोज किया कि भाई गलत बोल रहे हैं। तो इनकी आदत है झूठ की राजनीति करना, इनकी आदत है गलत तथ्यों को रखना, लोगों को बरगलाना, लेकिन सच सामने आ ही जाती है। इसी प्रकार से किरा दिल्ली की जनता, दिल्ली की सरकार ने अगर स्कूल में, अस्पताल में, Mohalla Clinic के अंदर में जो रिफॉर्म लाए हैं, उसको तो मेनिला मेलिना ट्रंप देखने के लिए आई है ना, देश विदेश से लोग आते हैं, यूएन के से जनरल सेक्रेटरी आते हैं। आज आपको नींद खुला है पचहत्तर साल के बाद आज़ादी के, तो अच्छी बात है। जैसा कि माननीय मुख्यमंत्री जी कहते भी हैं कि एक दूसरे के अच्छे कामों से सीखना चाहिए। आज आप चलिए चुनाव के बहाने ही कम से कम सीखने के लिए आ रहे हैं, तो हम लोग आपका स्वागत करने के लिए तैयार हैं। आप जो Mohalla Clinic कहेंगे, जो स्कूल कहेंगे, हम दिखाने के लिए तैयार हैं। किस तरह का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, स्टेप वाइज हुआ है, हम बताएंगे आपको। इसी तरीके से हम ये भी उम्मीद करते हैं कि जब हमारा प्रतिनिधिमंडल जब गुजरात में लैंड करेगा और वहाँ पर जब हम देखना चाहेंगे स्कूल, अस्पताल और आपका जो है सो जो भी क्लिनिक है, तो आप भी हमारा ऐसे ही स्वागत करिएगा, ताकि देश के अंदर में शिक्षा स्वास्थ्य एक मुद्दा बने। और ये जो बेकार की राजनीति आप लोग करते हैं, अच्छा है कि भगवान ने आपको सद्बुद्धि दिया, आप शिक्षा स्वास्थ्य पे लौटे हैं। इसी पर बात होनी चाहिए, इसी पे प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए, इसी पे कंपटीशन होना चाहिए, ताकि ताकि देश का मुद्दा बने और देश के भविष्य का उज्जवल, बच्चों का भविष्य उज्जवल हो, रोजगार मुद्दा बने, शिक्षा स्वास्थ्य मुद्दा बने, और ये चीज़ें होनी चाहिए।
ठीक है, तो कुलदीप जी, आप फिर अगले हफ्ते वापस उनके यहाँ जाएंगे देखने के लिए?
हाँ बिल्कुल, जैसे हमने कहा अतिथि देवो भव, हम उनका स्वागत यहाँ कर रहे हैं अच्छे स्कूल दिखाने के लिए, अस्पताल दिखाने के लिए। हमने कहा पसंद आपकी, आप बताइए, हम आपको लेके चलेंगे, आपको दिखाएंगे, पूरी जर्नी दिखाएंगे। वैसे ही जब हम गुजरात जाएँ तो हमें भी आप लोग वहाँ अतिथि देवो भव की तरह आप हमारा स्वागत करिएगा, हमें भी स्कूल दिखाइएगा, अस्पताल दिखाइएगा, हम भी देख के आएंगे आपके स्कूल अस्पताल। लेकिन आज हम लोग सब पूरा डेलीगेशन यहाँ खड़ा हुआ है उनके स्वागत में, उनके इंतजार में कि आइए हम आपको दिखाते हैं दिल्ली के स्कूल, दिल्ली के अस्पताल, जगह आप बताइए, हम दिखाएंगे आपको।
एक तस्वीर आप दिखा रहे थे, एक तस्वीर एक बार दिखा दीजिए। ये वो तस्वीर है जब मनीष सिसोदिया गुजरात गए थे और कई अलग अलग स्कूलों में वो गए, सिर्फ एक स्कूल में नहीं, और उन स्कूलों में तमाम ऐसी तस्वीरें उनके सामने थी और फिर उन्होंने सबके सामने ये तस्वीरें रखी, जिसके बाद से गुजरात के नेताओं की तरफ से भी बड़े बड़े बयान आए कि वो आए बिना जानकारी के और स्कूलों में चले गए, उन्हें अच्छे स्कूल दिखाए जाते हैं। लेकिन इस वक्त आम आदमी पार्टी खुद ये कह रही है कि वो पार्टी दफ्तर में बैठे हुए हैं, इंतज़ार कर रहे हैं कि उनके लोग यहाँ पहुँचे, इनसे बात करें और इनसे बात करके इनके सामने अपनी डिमांड रखें कि वो किस अस्पताल में, किस मोहल्ला क्लिनिक में, किस स्कूल में जाना चाहते हैं, ये उनको लेकर वहाँ तक जाएंगे और तमाम चीज़ें तसल्ली से उन्हें दिखाएंगे भी। कैमरामैन रंजीत कुमार के साथ दीपक सिंह रावत, एबीपी न्यूज़, दिल्ली।